देखिए, ये तो हम लोगों ने पहले ही दिन कहा, जब आंदोलन की शुरुआत हो गई, छात्र नौजवान सड़क पर दिखने लगे, उसी दिन हम लोगों ने कहा भारत की सरकार में जो संबंधित लोग हैं उनको यह बात देखनी चाहिए कि छात्र नौजवानों के आक्रोश के पीछे कारण क्या है, क्या उनकी आशंकाएं हैं। इन चीज़ों को एड्रेस करते हुए तब भारत सरकार को आगे बढ़ना चाहिए। अगर ज़रूरत पड़े इनसे बात करने के बाद तो बदलाव की आवश्यकता हो तो अग्निपथ योजना में बदलाव भी करना चाहिए।
अब एक तरह से कहें JDU और बीजेपी के बीच में बयानबाजी हो रही है और देख लेने और बड़ा फैसला लेने की बात की जा रही है, क्या वजह, क्या लगता है कि दोनों के बीच में संबंध ठीक नहीं रहे?
नहीं, देखिए, संबंध आज कोई इस कारण से ठीक है या नहीं है इसका प्रश्न कहाँ उठता है। संबंध JDU और बीजेपी के बीच बहुत पुराना है, संबंध हमेशा से है, आज भी है और आगे भी रहेगा, इसमें कोई if बैठ नहीं है।
नहीं, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष बयान देते हैं, उनके प्रदेश अध्यक्ष बयान देते हैं, तो इसका क्या मायने समझा जाए?
अच्छा, कोई विषय खास आवेगा, जैसे अभी अग्निपथ का मामला आया तो इस विषय के कारण बयान देने की ज़रूरत हुई, क्योंकि छात्र नौजवान जब सड़क पर आ गए, आक्रोशित दिखे, तो हमारा धर्म बनता था, हमारी पार्टी की ड्यूटी बनती थी और उस ड्यूटी के अनुकूल राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी बयान दिया, बाकी लोगों ने भी बयान दिया।
अच्छा, इसका कोई मतलब नहीं है, संबंध अच्छा रहेगा, सब चीज़ें चलती रहेंगी वैसे ही।
हाँ बिल्कुल, इसमें कोई अभी इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं।
अच्छा, आरसीपी सिंह का बंगला खाली हो गया है।
देखिए, सच में उनका बंगला था कहाँ, वो तो किसी दूसरे माननीय सदस्य के नाम पे था। अब कतिपय कारण से फिर उनके नाम से अलॉटमेंट ही नहीं रहा, तो अलॉटमेंट ही नहीं रहा तो यह तो एक प्रावधान है विधान परिषद का, विधानसभा का, उस प्रावधान के हिसाब से कौन व्यक्ति कहाँ रहेगा वहीं से तय होता है।
सर, अब सवाल उठ रहा है बिहार सरकार और बिहार पुलिस पे। कहा जा रहा है कि जब केंद्रीय बल आ गई तब बिहार पुलिस एक्टिव हुई है, पहले एक्टिव नहीं हो रही थी। अभी बीजेपी के विधायक हैं, कुछ और उन्होंने कहा।
भैया, आप कौन क्या बोलता है उससे मतलब नहीं है ना। बिहार की सरकार मजबूती से काम कर रही है, हर मोर्चे पर काम कर रही है। इसमें किसी से डिक्टेशन लेकर काम हो ऐसा थोड़े होता है। अपने तरीके से प्रशासन काम कर रहा है और अच्छा काम कर रहा है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।